अच्छा, उमेश एस आए हुए हैं, चलिए इनसे कुछ बातें लेते हैं। बताएं उमेश जी, क्या कहना चाहते हैं?
सर एक्चुअली मुझे सर हेलियोडोरस का जो स्तंभ है, गरुड़ स्तंभ जिसको बोला जाता है, उसके इंस्क्रिप्शन के बारे में सर जानकारी चाहिए थी। सर उसका सर मैंने लिंक भेजा था,
हे हाँ हाँ हाँ।
वो विकिपीडिया का है।
अच्छा, विकिपीडिया का है। ओके ओके, तो बताएं क्या क्या कह रहा है इसमें, विकिपीडिया क्या कह रहा है?
तो इसमें ये बता रहे हैं कि अ,
विकिपीडिया कुछ कह रहा है, इसको भी दिखा देता हूँ। हालांकि विकिपीडिया जो है रिलायबल सोर्स तो नहीं होता। आपका ना बैकग्राउंड साउंड भी आ रहा है, तो जब ना बोलना हो ना तब म्यूट कर लीजिएगा ताकि पब्लिक को भी क्लियरिटी आए। तो इसमें आप क्या कहना चाहते हैं, क्या ये बताना चाह रहा है हेलियोडोरस का?
नहीं, उसका जो इंस्क्रिप्शन है ना सर, उसमें वो भगवान वासुदेव का भक्त ऐसा बोला गया है और उसने हिंदू धर्म स्वीकार किया था ऐसा भी कुछ लिखा है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। नहीं तो ये तो हिंदू धर्म उस समय हिंदू शब्द भी तो होना चाहिए ना। हेलियोडोरस अगर हिंदू बनेगा तो हिंदू शब्द भी तो होना चाहिए ना उस समय, क्योंकि हिंदुइज्म की तो तीन शाखाएं हैं, शैव वैष्णव शाक्त, ये तीनों उस समय थी नहीं। आ, हिंदू शब्द तो इन तीनों के बाद आया है, क्योंकि हिंदू शब्द भी अगर उस समय होता तो ये सब हिंदू कहते ना, अपने को शैव शाक्त तो कहते नहीं। तो हमें तो पूरा पॉइंट उठाना पड़ेगा ना। ये जो आप लोग बता रहे हो, ये कहाँ से ये टर्मिनोलॉजी आ रही है, कहाँ से ये सारी चीजें आ रही हैं, ये तो बताना पड़ेगा इनको। हिंदू धर्म भी तो होना चाहिए ना उस समय। आप मेरी बात समझ रहे हैं?
हाँ सर, हाँ सर। अ, सर उसका जो इंस्क्रिप्शन का जो अ, पाली और अ, उसका हिंदी में भी उधर मीनिंग दिया है सर।
हम्म हम्म।
सर वो, वो उसमें भी सर अ, समझ में नहीं आ रहा है कि वासुदेव का भक्त वगैरह ऐसा कुछ बोला है उस।
हम्म हम्म। चलिए अब वो भी क्लियर ही कर देता हूँ आपको, आपने पूछ ही लिया है तो बता ही देता हूँ क्या लिखा है। हाँ, यहाँ पे लिखा है, जो इंस्क्रिप्शन है उस पर लिखा है कि देव देवस वासुदेवस गरुण ध्वजे अयंग कारिते इस्य हेलियोदरेण भाग वतेन दियस पुत्रेण नखशिला केन योन दूतेन आगतेन महाराज स अंतलिखितस उपता सकारु रजो काशी पू अत्र नहीं है, त्र ब्रैकेट में लिखा गया है, यानी कि ये शब्द मिटा हुआ है, खुद से ही त्र लगाया गया है। भा भी नहीं है, पू ग लिखा हुआ है, भ भी नहीं है। द्रस त्रातारस वशेन चतु खुद से लगा दिया गया है, दसेन राजेन वधमानस ये लिखा गया है। तो इसमें देखिए, ये इन्होंने तो बड़ा आसानी से लिख दिया है, कहीं कहीं पे लिखा है कि कुछ कुछ चीज़ गायब है तो खुद से इन्होंने लगाया है, लेकिन सही बात यह है कि वासुदेव शब्द भी उसमें नहीं है। वासुदेव में से वाह है, असु दे गायब है, आवस लिखा हुआ है। ये लिखावट जो है ना, ये पाली की है, ये संस्कृत की लिखावट नहीं है। ध्यान से देखिए, इसमें कहीं पे भी आपको एक जगह हलंत दिखा, इसमें एक जगह भी यहाँ पे विसर्ग दिखा आपको? लास्ट में जो हलंत होता है वो भी नहीं दिखेगा आपको, कहीं पे विसर्ग वगैरह भी नहीं दिखेगा, और जो संस्कृत होता है ना वो भी नहीं दिखेगा। ये तो पाली की लिखावट है ना, पूरी पाली प्राकृत है ये। तो पाली प्राकृत का अभिलेख में अगर कोई ये कह रहा है कि भाई हिंदू कोई बन गया, तो ये तो बड़ी विडंबना हो गई, मूर्खता वाली बात हो गई कि कैसे भैया जो राजा बनेगा वो तो कम से कम हिंदी में लिखवाएगा ना, हिंदू बनेगा तो हिंदी में लिखवाएगा। मान लीजिए तो उस समय का यह वैदिक बनता तब एक बात होती कि चलो वैदिक बना है तो वैदिक संस्कृत में लिखवाया है, तो वैदिक संस्कृत तो यह है नहीं। एक बात को समझिए, वैदिक संस्कृत तो है नहीं, ये तो पूरा लिखावट ही आपका पाली प्राकृत का है। अच्छा, जो स्तंभ बनवाया है, स्तंभ बनाने की परंपरा तो मौर्यंस की है, बौद्ध सम्राटों की है। सम्राट अशोक स्तंभ बनवाते थे, उस पर लिखवाते थे। यही चीज हेलोडोरियस ने किया, गुप्त वंश ने किया। तो ये तो बौद्धों की परंपरा थी। अगर ब्राह्मणों की परंपरा होती स्तंभ बना के लेख लिखवाना, तो ये तो सारे इनके राजा जितने भी हुए हैं ये तो मुगलों के समय में स्तंभ बना के लेख लिखवाते हैं, आज की भी डेट में स्तंभ बना के लेख लिखवाते हैं। स्तंभ बनाने की परंपरा तो बौद्ध राजाओं की थी, इनका इससे लेना देना नहीं है। तीसरा पॉइंट आया गरुड़ का। गरुड़ भी तो इनका नहीं है ना, गरुड़ भी तो प्रतीक चिन्ह हेलोडोरियस का है। और जो वहाँ के मध्य प्रदेश जो था, ये दूसरी सदी की घटना है ईसा से पूर्व की, पहली से दूसरी। तो पहली से दूसरी सदी में वहाँ पे स्तूप होते थे, ठीक है ना। ये क्या होते थे? स्तूप होते थे। अब देखिए, ये अब दिखा देता हूँ, पूरा सच्चाई ही सब लोगों को जो है पता चलनी ही चाहिए क्या लिख रहा है। विकिपीडिया में तो कुछ भी लिख देता है, लोग भ्रमित हो जाते हैं। थोड़ा सा इसका जो है ना, ये ध्यान दीजिएगा, ये लास्ट वाला पॉइंट ध्यान दीजिएगा। ये बाहरी कड़ी से ऊपर वाला जो पॉइंट है उस पर ध्यान दीजिए, ये क्या लिख रहा है। लिख रहा है ये, पहले के मंदिर के भग्नावशेष पर ही दूसरी सदी ईसा पूर्व में एक नया मंदिर बनाया गया। लिख रहा है ना, ईसा पूर्व दूसरी सदी में एक मंदिर बनाया। मंदिर का सबूत नहीं मिला है, बोल रहा है मंदिर बनाया गया। आगे देखिए अभी क्या लिखेगा, यह मंदिर लगभग पहली सदी ईसा पूर्व के बाढ़ में बह गया। लीजिए भाई साहब, बाढ़ आया, मंदिर जो है बह गया। मतलब कोई संरचना अगर वहाँ खड़ा हुई अब बह गई तो बहुत आसान है कह देना कि हाँ मंदिर था। जब आप खोजेंगे ना, इसी गूगल पे खोज लीजिएगा कि ओल्डेस्ट टेम्पल कितना पुराना है, तो ईसा से पहले का ब्राह्मण धर्म ने कोई टेम्पल बनाया था? बिल्कुल नहीं बनाया था। तो कहाँ से मंदिर आ जाएगा यहाँ पे? इसीलिए कहता हूँ कि विकिपीडिया से जो लोग ज्ञान लेते हैं ना, वो बड़े बेवकूफ़ होते हैं। कुछ बच्चे आते हैं comment में लिखने के लिए, कहते हैं कि अरे विकिपीडिया पढ़ लो, सब सही पता चल जाएगा, ये साइंस जर्नी की ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है। देखो यही चीज़ होता है। ओल्डेस्ट टेम्पल भारत में ईसा से पहले मंदिर बनते थे, टेम्पल जो ये बाढ़ आया बह गया। कितना आसान है, कह दो कि मंदिर भी था, अब बाढ़ में बह गया था इसलिए सबूत नहीं मिल रहा है।
फिर आगे देखिए क्या लिखता है, इस स्थान पर बना यह मंदिर वासुदेव का संसार प्राचीनतम माना गया है। अब देखिए वासुदेव कह दिया ना, उस समय वासुदेव जो है बौद्ध जातक कथा में ही नाम आता था वासुदेव। इनका कोई वासुदेव वासुदेव नहीं है यहाँ पे। अब कहेंगे कि वासुदेव जो है ना विष्णु को कहा जाता था। अरे विष्णु को कहा जाता था तो विष्णु लिखा होता ना, जातक कथाओं का वासुदेव क्यों लिखेगा यहाँ पे। और देखिए मैं क्या लिखता है यहाँ पे, वेसनगर के पूर्व में ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी के स्तूप भी मिले हैं। अब लीजिए कहानी, स्तूप मिल गया इनका, ईसा पूर्व तीसरी सदी का स्तूप मिल गया, लेकिन ईसा पूर्व पहली सदी का इनको मंदिर नहीं मिला, वो बह गया। मंदिर बना और पानी बाढ़ में बह गया, और स्तूप नहीं बहा, स्तूप मिल गया। ये इनकी कहानी होती है। फिर ये देखिए, विद्वान इस बचे हुए स्तूपों को सांची से भी पूर्व का मानते हैं। अब देखिए सांची से स्तूप से भी इसका पूर्व का माना जा रहा है इन स्तूपों को। तो ये है आपकी विकिपीडिया की कहानी। कुल मिला के लास्ट में इसने खुद लिख दिया कि जो उससे भी पुराना, जिसको ये कह रहे हैं कि यहाँ पे मंदिर था, उससे भी पुराना स्तूप मिल गया, वो नहीं बहा। अरे जब वहीं पे है, अब बाढ़ आया तो तुम्हारा मंदिर बह गया, इतना तुम कच्चा मंदिर बना दिए थे, तुम्हारा भगवान इतना कमजोर था, हैं? स्तूप बच गया, मंदिर बह गया, बाद वाला, पहले वाला बचा रहा, पहले वाला ना नष्ट होना चाहिए था, वो कमजोर हो गया होता तो। तो ये इनकी कहानी है। अब असल कहानी मैं आपको पेश कर देता हूँ, क्योंकि ये एक तरफा हो जाएगा ना। अभी पूरा मैं जो है ना इनका क्लियर कर देता हूँ कि चक्कर क्या है वहाँ पे। ये एक किताब है, इस किताब से मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए क्या लिखते हैं। हम्म। मध्य प्रदेश में भिलसा के निकट बेसनगर में एक यवन राजदूत हेलिडोरस का स्तंभ है। इस स्तंभ पर दो अभिलेख हैं, एक सात पंक्तियों का, दूसरा दो पंक्तियों का। अभिलेख की लिपि ब्राह्मी और भाषा प्राकृत है। देख लीजिए सब क्या कर रहे हैं, भाषा प्राकृत है। बीच बीच में एक दो शब्द रूप संस्कृत के दिखाई पड़ते हैं, ऐसा पिजिन संस्कृत के कारण दिखाई पड़ते हैं। ये समझिएगा इस बात को क्या होता है। ये जो हम, मैंने कहा ना कि बीच में से कुछ कुछ शब्द गायब हो गए हैं, तो जो शब्द गायब हो गए हैं उनको इन लोगों ने अपने मन से डाल डाल के संस्कृत बनाया हुआ है। लेकिन फिर भी ये जो लेखक हैं किताब के, वो लिख रहे हैं इस बात को कि बीच बीच में एक दो शब्द दिखाई पड़ रहे हैं, वो इसलिए दिखाई पड़ रहे हैं क्योंकि पिजन संस्कृत है। ये इनका अपना कोई वैदिक संस्कृत या इनका जो अपना ये क्लासिकल संस्कृत नहीं है, क्योंकि हेलिडोरस बाहर का था, विदेश का था, तो वो आया था, तो उसकी बीच में एक दो शब्द आ गए हैं, उसको ये कह रहे हैं कि ये पिजन संस्कृत है। लेकिन क्या कह रहे हैं ऊपर, अभिलेख की लिपि ब्राह्मी यानी धम्म लिपि है और भाषा प्राकृत है। ये साफ साफ कह रहे हैं। देखिए भाषा प्राकृत है, भाषा इन्होंने संस्कृत का नहीं कहा। कुछ बेवकूफ लोग कहते हैं कि संस्कृत का अभिलेख है, हिंदू का है, इसका है, उसका है। यहाँ से देखिए ये साफ साफ आपको पता चल गया। आगे देखिए, अभिलेख लगभग 113 ईसा पूर्व का है, मतलब ईसा से 113 साल पहले का है। तब तक्षशिला में बौद्ध धर्म और गंधार कला का बोलबाला था। लीजिए भाई साहब, तक्षशिला में बौद्ध धर्म गंधार कला का बोलबाला था। हेलिडोरस उसी बौद्ध केंद्र तक्षशिला से चलकर दूसरे बौद्ध केंद्र बेसनगर आए थे। हो गया ना खुलासा।
भाई जहाँ से हेलोडोरियस आया था वो भी जगह बौद्धों का था, जहाँ आया बेसनगर में वो भी बौद्धों का जगह था। दोनों जगह बौद्ध था, एक बौद्ध अपनी एक जगह से दूसरी जगह आया था, उसमें हिंदू तथा कथित हिंदू का क्या लेना देना है? यही खत्म हो गया खेल इनका। अब देखिए, तब बेसनगर का पूरा इलाका बौद्धमय था। सांची, सतधारा, सोनारी, अंधेर, गिरासपुर जैसे बौद्ध स्थल। अब ये देखिए, ये बात जो है आपने विकिपीडिया ने भी ये बात मेंशन किया कि वहां पे स्तूप पाए गए हैं, उससे भी पुराने पुराने स्तूप पाए गए हैं। एक किताब के लेखक भी जो हैं वो भी ये बात बता दिए हैं कि एक बौद्ध स्थल से दूसरे बौद्ध स्थल, देखिए यही यही था ना आपका चित्र भी देख लीजिए। बौद्धमय था सांची, सतधारा, सोनारी, अंधेर, गिरासपुर जैसे सभी बौद्ध स्थल बेसनगर के आसपास हैं। उसी बेसनगर जहाँ ये बनाया गया है उसी के आसपास जो है पूरे के सारे के सारे स्तूप हैं। अब ये बंदा मंदिर बनवाता तो स्तूप के बगल में थोड़े बनवाता, अपना इसका होता ना अलग मंदिर होता ना टेम्पल, तो स्तंभ है बौद्धों की परंपरा। और देखिए, इतिहासकार बताते हैं कि बेसनगर का यह स्तंभ वायुदेव की स्मृति में भगवत धर्मानुयायी हेलोडोरियस ने स्थापित कराए हैं। ये इतिहासकार लोगों ने जो गाथा कहा है उसका भी इन्होंने मेंशन किया है कि इतिहासकार बताते हैं। लेकिन आश्चर्य है कि जिस वासुदेव की स्मृति में यह स्तंभ स्थापित किए जाने की बात की जाती है, यह वासुदेव इस अभिलेख के सिरे से गायब है। ये इन्होंने क्या कहा है कि वासुदेव का नाम ले रहे हैं, वही वासुदेव का नाम ही सिरे से गायब है। ये इसमें लिखते हैं कि अभिलेख में वायुदेव की परिकल्पना इतिहासकारों के दिमाग की उपज है। लीजिए, कह रहे हैं कि अभिलेख में वासुदेव की परिकल्पना इतिहासकारों के दिमाग की उपज है। कुछ मिटे हुए अक्षरों की जगह सूदे की परिकल्पना कर वासुदेव बना लिया गया है। तो आपको तो ये अब घालमेल तो पता चल रही होगी कि कैसे कैसे जो है ये लोग खुद ही शब्द गढ़ देते हैं, जहाँ कुछ मिटा हो या मिटा देते हैं, फिर अपना शब्द वहां पे जोड़ के लगा देंगे, फिर कहेंगे कि भैया ये चीज़ ये चीज़ मिल गई। अब ये देखिए, इस तरह से वासुदेव भी ने बना दिया। आगे ये लिखते हैं, हेलोडोरस किसी नए भागवत धर्म का अनुयायी नहीं, दूसरी सदी ईसा पूर्व में बुद्ध को भगवत और उनके अनुयायी को भागवत कहा जाता था। ये बिल्कुल सही बात है, क्योंकि वहीं मध्य प्रदेश के सतना जिले में वहीं पे जो भरहूत का जो स्तूप है उस पर भगवतो बोधि, भगवतो सालो, भगवतो कोड़ी गमनस, भगवतो सिखी बुद्ध, इस तरह के बहुत सारे नाम आए हैं जिनके पहले जो है भगवत भागवत भगवतो लिखा हुआ है। तो भगवत शब्द उसी समय बौद्धों का प्रतीक चिन्ह था। अब इस पे जो भगवत शब्द आ रहा है इस अभिलेख पर, इसका मतलब कि वो बुद्ध के लिए और उनके लिए ही आ रहा है।
इन लोगों ने आज भगवत को चुरा के उस शब्द को भगवत पुराण, भगवत ये, भगवत वो बना लिया है। ये चीज़ आपको समझना होगा। तो यहाँ से इनकी पूरी पोल खुल रही है कि उस समय भगवत जो है बुद्ध के लिए ही या पूर्व बुद्धों के लिए ही इस्तेमाल होता था। तो भगवत धर्म का अनुयायी भी अगर हेलोडोरियस है, इसका मतलब बुद्ध मार्ग का अनुयायी है। यहाँ पे ये वही मध्य प्रदेश में, दूसरे जगह भगवत नहीं, वहीं के अन्य अभिलेखों में बुद्ध के पहले हर जगह भगवत भगवत लगाया मिला हुआ है, ये समझना होगा। तो यहाँ पे लिखते हैं दूसरी सदी ईसा पूर्व में बुद्ध को भगवत और उनके अनुयायी को भागवत कहा जाता था। आगे ये लिखते हैं अभिलेख में हेलियोडोरस ने अपने आप को हेलिओदोरेण भागवतेन बताया है। देखा आपने, अर्थात हेलियोडोरियस बौद्ध धर्म का अनुयायी था। लीजिए भाई साहब, इनने भी लिख दिया ये बात को कि हेलियोडोरियन भगवतेन यानी ये बौद्ध धर्म का अनुयायी था। जब हेलियोडोरस बेसनगर आए थे तब बेसनगर पर राजा भागभद्र का शासन था। अब ये देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे जो है ना, ये कुल मिला के अब तो क्लियर हो गया होगा, आई थिंक इतना सफिशियंट है जितना मैं दिखाना चाह रहा था, इतना उमेश जी आपको क्लियर हो गया होगा। कुछ पॉइंट रह गया है बताएं।
हाँ। नहीं सर, नहीं सर, क्लियर हो गया है। अ, और सर ये किताब कौन सा था?
जी। ये किताब है, ये सम्यक पब्लिकेशन से, मैं इसका ना लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में।
Yes sir, thank you sir, thank you.
Okay okay Umesh ji, तो चलिए।